दोस्तों, अगर आप लोग अपने mobile में एक और ईमेल अकाउंट login करना चाहते हो, यानी कि आपके mobile में एक और एक ईमेल अकाउंट है पहले से, आप लोग एक और को login यहाँ पर करना चाहते हो अपने mobile में बहुत ही आसानी से, तो ये बिल्कुल लेटेस्ट तरीका है जो मैं यहाँ पर आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप लोगों को मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है ताकि आप लोगों को कोई भी यहाँ पर problem ना हो इसे login करते टाइम। तो यहाँ पर देखिए, पहले तो आप लोगों को प्ले स्टोर को ओपन कर लेना अपने mobile में। प्ले स्टोर को जैसे ही ओपन करेंगे, आपके में देखिए पहले से एक ईमेल तो login है ही, तो आप लोगों को यहाँ पर राइट साइड है उस ईमेल का लोगो जरूर दिख जाएगा। फिर उसके बाद आप लोगों को एक और ईमेल ऐड करनी है तो आपको इस लोगो पर क्लिक करना होगा। लोगो आपकी ईमेल का अकॉर्डिंग बना होगा, उस पर क्लिक कीजिए। अब देखिए आप लोगों को यहाँ पर राइट साइड में ये मिल रहा है, यहाँ पर कुछ इस तरह का आइकन, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद मेरे में देखिए काफ़ी सारे ईमेल अकाउंट हैं, तो यहाँ पर वो सारे दिख रहे हैं। और आपको अगर एक और यहाँ पर इसमें ईमेल ऐड करनी है तो यहाँ पर ऐड अनदर अकाउंट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपने mobile का, यहाँ पर मेरे में फिंगरप्रिंट है तो ये फिंगरप्रिंट मांगेगा, आपके पैटर्न लॉक होगा तो पैटर्न लॉक आपको यहाँ पर डालना होगा। अब आप लोगों को देखिए यहाँ पर साइन इन ऊपर लिखा हुआ है और यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है, मैं डाल देता हूँ। फिर आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना नीचे ब्लू कलर के। देन गाइस आप लोगों को यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी दिख जाएगी और पासवर्ड अब आप लोगों को डालना है। अगर आप लोग अपनी ईमेल आईडी का पासवर्ड भूल गए, जैसे आपको login करना है, तो आप फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके जो आपने नंबर डाला है उस ईमेल आईडी उसमें ओटीपी आएगा, ओटीपी से फॉरगेट करके पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, आप फिर login कर सकते हैं। मुझे पासवर्ड याद है तो मैं यहाँ पर login कर लेता हूँ पासवर्ड डाल के। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपके mobile में अगर टू स्टेप ऑथेंटिफिकेशन या वेरिफिकेशन ऑन होगा तो आपके जो रजिस्टर्ड mobile नंबर है इस ईमेल आईडी का, उस पर आएगा एक ओटीपी। वो ओटीपी मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ। उसमें आपको यस और नो पर टिक करना होगा आपके दूसरे mobile में जिसमें भी ये login है। कई बार ओटीपी भी आता है, आप ट्राई अनदर वे करेंगे। टू स्टेप ऑथेंटिफिकेशन देखिए मैंने यहाँ पर सबमिट कर दिया। अब आपको यस I am इन पर क्लिक कर देना है और I agree पर क्लिक कर देना है। तो गाइस थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा और आपकी ईमेल आईडी यहाँ पर प्ले स्टोर में आप लोगों को दिखने लगेगी। देखिए ये लोडिंग ले रहा है और हमारी ईमेल आईडी अब सक्सेसफुली यहाँ पर login हो चुकी है हमारे इस डिवाइस में। अब आप लोगों को यहाँ पर और भी अगर ईमेल आईडी यहाँ पर login करना चाहते हैं अपने mobile में, सेम mobile में, तो आप लोग सेम प्रोसेस को रिपीट कर सकते हैं और ईमेल आईडीज़ के लिए। तो आप लोग चाहे जितनी यहाँ पर ईमेल आईडीज़ को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं अपने mobile में इस ट्रिक का यूज़ करके बहुत ही आसानी से। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करने से साथ वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा।